प्रयास करते हैं कि proverb होता क्या है। What is a proverb? A proverb is a short saying stating a general truth or a piece of advice. जब किसी को एडवाइस देना हो या जनरल ट्रूथ बताना हो तो हम जो है क्या करते हैं, proverb का इस्तेमाल करते हैं। Proverb का मतलब होता है कहावतें, इसे सेइंग भी कहा जाता है, है ना। Proverb का दूसरा जो सेंस होता है वो सेइंग होता है। दोस्तों, if you want to speak a smart English you will have to understand proverbs also. जैसा कि हम बोलते हैं a little knowledge is a dangerous thing. कभी-कभी हम जब किसी को जनरल ट्रूथ बताना हो, if you want to say a general truth, stating a general truth, you will have to speak a general truth. A little knowledge is a dangerous thing. कहने का मतलब है नीम हकीम खतरे जान। जब किसी को कम नॉलेज होता है, जैसे अगर किसी डॉक्टर को जो कि गांव घर का डॉक्टर होता है उसको कम नॉलेज होता है और उसके यहाँ पेशेंट का इलाज कराया जाता है, इसलिए कहा जाता है थोड़ा ज्ञान बहुत ही खतरनाक होता है। इसलिए हमें किसी भी चीज़ के बारे में जब हम नॉलेज गेन कर रहे हैं तो उसके बारे में हम डीप तक जा कर के उसका, उस नॉलेज को गेन करें। दूसरा है यहाँ might is right. Might is right मतलब इन द सेंस जिसके पास सबसे ज़्यादा ताकतवर है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट भी कह सकते हैं। माइट इज़ राइट का मतलब जिस, जिसकी लाठी उसकी भैंस। अगर हम आ, देखते हैं कि अगर कोई व्यक्ति बहुत ही बलशाली है, बहुत सारे उसके पास आ, पुत्र हैं, गांव में भी देखते होंगे, तो अपने आ, ताकत के बल पर किसी भी चीज़ को हथिया लेते हैं, हाँ, अपना आ, बना लेते हैं। Where there is a will there is way. जहाँ कहा जाता है जहाँ चाह है वहीं राह है। अगर आपके अंदर में एक चाह है, इच्छा है, तो आप किसी भी चीज़ को आप आ, आ, ये आ, प्राप्त कर सकते हैं। You will be able to get everything in your life you if you have a strong will power. Therefore there is a saying in English, where there is a will there is a way. जहाँ चाह है वहीं राह है। Self praise is no recommendation. कहने का ये मतलब हुआ कि अपने मुँह मियाँ मिट्ठू, मतलब बहुत सारे लोग ये होते हैं कि अपने आप का ही प्रशंसा बहुत ज़्यादा करते हैं, टॉक वीक करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रशंसा करते हैं, अपने मुंह से अपनी बड़ाई जो है वो बेहतर नहीं होती है। अगर कोई दूसरा व्यक्ति आपका प्रशंसा कर रहा है तब इसका मतलब हुआ कि आपके अंदर में पकड़ है, आपका जो क्षेत्र में जो है in the area in the sense of जो आ, आ, लोग जो है आपको बेहतर समझते हैं। When in Rome do as the Romans do. कहने का मतलब ये हुआ कि जैसा देश वैसा वेश। बहुत सारे लोग हैं कि दूसरे देश में जाने के बाद अपने संस्कृति अपने कल्चर को भूल जाते हैं, लेकिन कहा जाता है कि जैसा देश है वैसा भी भेष होना चाहिए, वैसा बोली भी होना चाहिए, हमें बोली भी चेंज नहीं करनी चाहिए। All that glitters is not gold. हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, मतलब बहुत सारे लोगों के पास जो है दो चेहरे होते हैं, एक जो होता है वो दिखता है वो होता नहीं है, एग्जैक्ट में वो अंदर से कुछ और होता है। मतलब हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती, आपको ऐसा दिखेगा कि सामने चमक रहा है लेकिन वो सोना है, ऐसा नहीं, शीशे भी जो है धूप में चमकने लगते हैं। इसका ये मतलब नहीं कि वो सोना है, है ना। तो कहने का ये मतलब हुआ कि हाथी के दांत दिखाने के कुछ और होते हैं और खाने के कुछ और होते हैं। मतलब एक इंसान के अंदर में दो फेस होते हैं, अंदर से और बाहर से। And empty mind is a devil's workshop. इसका ये मतलब हुआ खाली दिमाग शैतान का घर होता है। जो खाली दिमाग जो होता है वो शैतान का घर होता है, इसलिए हमें कुछ न कुछ करते रहना चाहिए। इवन वॉल्स हैव ईयर्स, दीवारों के भी कान होते हैं, है ना। इवन वॉल्स हैव ईयर्स ना, कभी कभी हम लोग बोलने में कहते हैं अरे धीरे बोलो, धीरे, speak slowly, okay speak slowly, कोई सुन लेगा, क्योंकि दीवारों के ही कान, दी, दीवारों के भी कान होते हैं। इवन वॉल्स हैव ईयर्स, इस प्रकार की चीज़ें हम अपने लाइफ में हमेशा यूज़ करते हैं। इस प्रकार के proverb को हमें इंग्लिश में यूज़ करते रहना चाहिए और बहुत सारे proverbs को आपको ब्रेन में याद कर लेना चाहिए और आपको बोलना चाहिए। हेस्ट मेक्स वेस्ट, जल्दी काम शैतान का, जल्दी कीजिएगा गड़बड़ी हो जाता है, हड़बड़ी हो जाता है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। अगले एपिसोड में हम बात करेंगे फोनेटिक स्क्रिप्ट की बात करेंगे। व्हाट इज़ फोनेटिक स्क्रिप्ट, जो है फोनेटिक स्क्रिप्ट क्या होता है, और हम बेहतर ढंग से समझने का प्रयास करेंगे। और तो कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद दोस्तों।